हेलो स्टूडेंट्स, जय श्री कृष्णा। तो आज अभी जस्ट ये जो स्टूडेंट्स हैं मनीष, आदित्य, रोहन, शुभम, ये जस्ट अभी जे डबल ई मेंस का एग्जाम देके आए हैं, जो कि आज ट्वेंटी फोर्थ फेब को हुआ था। और आज इस वीडियो में हम लोग इनसे अभी के अभी पूछ लेंगे सारे के सारे क्वेश्चंस, जिससे कि हम लोगों को पता चल सके कि इस साल जे डबल ई मेंस में क्या क्या क्वेश्चन आए हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि जे डबल ई मेंस में क्वेश्चन पेपर नहीं मिलता है, ऑनलाइन पेपर होता है, तो कैसे पता चलेगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्या थे और इस साल के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट रहा। तो एक एक सब्जेक्ट के हिसाब से मैं पूछूँगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस आए हैं, ये लोग अपन को बताएँगे। वो सारे के सारे क्वेश्चंस आप लोग स्टूडेंट नोट कर लेना, क्योंकि ये नेक्स्ट अटैम्प्ट जो मार्च अप्रैल मई में होगा जे डबल ई का, एंड नीट का भी क्वेश्चन पेपर के हिसाब से अपन सोचें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है ये चीज़ों को असेस करना। ओके, तो पूछते हैं हम लोग। तो मनीष मुझे बताओ कि बेटा कैसा रहा इस बार का पेपर, फिजिक्स में खासकर कौन कौन से क्वेश्चंस आए, किन किन टॉपिक्स को क्वेश्चन पेपर में कवर किया गया है, ये सारी चीज़ें थोड़ा स्टूडेंट्स को डिटेल में बताओ।
जी सर सर फिजिक्स का इस बार का पेपर मतलब मॉडरेट लेवल था, ना इजी ना टफ था। और उसमें देखा है तो कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन आए थे, कुछ कुछ टफ टॉपिक जो होते हैं उनसे भी कुछ कुछ बहुत ही ईजी क्वेश्चन आए थे। जैसे थर्मोडाइनमिक्स हुआ तो वैसे बहुत बहुत टफ टॉपिक है, लेकिन उससे भी बहुत ईजी क्वेश्चन आया था। जिसमें बस यही पूछा गया था कि आइसोबेरिक प्रोसेस में क्या होता है, आइसोकोरिक में क्या होता है। और उसके अलावा ऑप्टिक्स जैसा, ऑप्टिक्स भी एक टफ टॉपिक माना जाता है, लेकिन उससे भी सिंपल क्वेश्चन आया था कि R equal to F by two में रिलेशन जो होता है बस वो पूछा गया था। और भी ईजी क्वेश्चन आया, जैसे जैसे उसमें ये यूनिट एंड डायमेंशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे, ग्रेविटेशन से आया था, एंड फ्रिक्शन से दो क्वेश्चन उसमें आए थे, फ्रिक्शन से भी दो क्वेश्चन आए थे।
तो आदित्य बेटा मुझे बताओ कि इस बार केमिस्ट्री का पेपर कैसा रहा जे डबल ई मेंस का जो तुम जस्ट अभी देखे आए हो, एंड उनमें कौन कौन से चैप्टर्स कवर हुए हैं एंड क्या क्वेश्चंस आए हैं जो आपको अभी याद है, और अपने नोट्स वगैरह में से कितना क्या फंसा है, ये सब चीज़ें भी बताओ बेटा।
जी सर। सर मैक्सिमम देखा जाए तो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक से पार्ट ज़्यादा आया था। फिजिकल से भी दो या एक आध क्वेश्चन आया था, but major part inorganic and organic से आया था, जिसमें से क्वेश्चन इनऑर्गेनिक से देखा जाए तो आईपी आईपी से डायरेक्ट ऑर्डर पूछा था कि आईपी ऑर्डर बता दीजिए, एंड रेडॉक्स रिएक्शन से पूछा था कि oxidising agent, reducing agent. And chemistry में मोर मोर टॉपिक ऑर्गेनिक से आया था। रिएजेंट पूछ लिए थे कि इसमें K M N O four, K O H reducing nature show करेगा कौन सा, तो ये ऑर्गेनिक पार्ट से भी ज़्यादा आया था एंड इनऑर्गेनिक से भी। एंड ज़्यादातर देखा जाए तो नोट से जो बताया गया था तो उसी में से आया है, एंड डाटा चेंज था बट ज़्यादातर नोट से ही आया है।
तो रोहन आप मुझे बताओ कि जे डबल ई मेंस का जो अभी जस्ट पेपर दिया उसमें मैथ्स का पोर्शन कैसा रहा, पेपर इजी था, टफ था, और आपने जो पढ़ा था उसमें से कितना आया, और कौन कौन से क्वेश्चन है जो अभी आपको याद हैं वो क्वेश्चंस भी हमें बताइए।
सर हमें आज directly height and distance distance के क्वेश्चन डायरेक्टली देखने को मिले, और जो कि मैथ्स में मेजर पार्ट माना जाता है कैलकुलस, कैलकुलस से भी आज बहुत ही इजी इजी और अच्छे क्वेश्चंस मिले। जो हमारे कोचिंग में फैकल्टी हैं मैथ्स के लाल बहादुर सर जी, उनने जो क्वेश्चंस हमें करवाए थे और ऑलमोस्ट बिल्कुल सेम और वही दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो बिल्कुल वही आ गया था। तो हमें मैथ्स के क्वेश्चन में कैलकुलस हमेशा हर बार ही मेजर पार्ट कैलकुलस से ही आता है और इस बार भी कैलकुलस से बहुत ही अच्छा और ईजी क्वेश्चन आया।
तो शुभम बेटा बताओ मुझे कि मैथ्स में तुम्हें कौन कौन से क्वेश्चन याद है, वो सारे क्वेश्चन स्टूडेंट्स को पता चलें जिससे।
सब मैथ्स में बहुत मॉडरेट लेवल आया था। अगर किसी ने थ्री डी ज्योमेट्री पढ़ी है तो उसमें सिर्फ इक्वेशन ऑफ प्लेन पूछी गई थी। इक्वेशन ऑफ प्लेन से इक्वेशन ऑफ प्लेन से दो क्वेश्चन आए थे और वेक्टर अलजेब्रा से एक क्वेश्चन आया था जो कि बहुत ईजी था। दोनों बिल्कुल हमारे कोचिंग के नोट्स से ही आए हैं।
हम्म। और सर ये वेक्टर अलजेब्रा में अगर देखा है तो उसमें क्वेश्चन उसमें यही पूछा था कि दो प्लेन्स की इक्वेशंस गिवन थी, उसमें बोला था कि ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, तो बताइए तीसरी इक्वेशन की वो बताना था इक्वेशन जिसमें पॉइंट गिवन थी वो बताना था। उसके अलावा डिफरेंशियल इक्वेशन से देखें उससे भी क्वेश्चन आए थे, एंड इंटीग्रेशन का डायरेक्ट क्वेश्चन आया था, बस इंटीग्रेशन उसमें करना था वो आया था। एंड डिफरेंशियल इक्वेशन के वजह से दो क्वेश्चन आए थे, डिफरेंशियल इक्वेशन के दो क्वेश्चन आए थे, एंड लिमिट डेफिनेट इंटीग्रेशन उसका भी क्वेश्चन आया था। और सर कुछ क्वेश्चन देखें जैसे
तो आदित्य, आप अभी कुछ क्वेश्चंस और बताने वाले थे केमिस्ट्री में जो अभी आपको याद आए हैं, तो वो क्वेश्चंस भी आप बताइए जिससे स्टूडेंट्स को पता चल सके।
जी सर। सर मतलब ज़्यादातर देखा जाए तो ऑर्गेनिक से मैंने जैसा बताया कि ज़्यादा मेजर पार्ट आया था, तो उसी तरह एक रीज़न पूछा गया था एक क्वेश्चन में कि जो अमीन होता है वो डाइल्यूट मेटा पोजीशन पर ही क्यों जुड़ता है, तो उसका रीज़न पूछा गया था कि एनिलीन, एनिलीन बनाने के लिए या फिर और भी कुछ रीज़न है। एंड सॉलिड स्टेट से आया था कि बीसीसी में नंबर ऑफ कोऑर्डिनेशन नंबर बताइए, एंड बीसीसी में नंबर ऑफ कोऑर्डिनेशन नंबर बताइए, एंड ऑर्गेनिक में पूछा गया था, इनऑर्गेनिक में पूछा गया था आईपी ऑर्डर, एंड और भी मेजर पार्ट आया था। बट देखा जाए तो इलेवेंथ क्लास से भी आया था, जो केमिकल इक्विलिब्रियम है उसमें रिएक्शन पूछ ली थी कि, कि इसके रेट ऑफ कांस्टेंट के वन है, ये सब पूछ लिया गया था। मतलब इलेवेंथ क्लास से भी क्वेश्चंस देखने को मिले।
हम्म, और सर ये देखा जाए मतलब इसमें एनसीईआरटी ये देखने लगा मिला कि एनसीईआरटी बहुत मतलब कंपलसरी है। एनसीईआरटी जो कि ऑर्गेनिक के ज़्यादातर क्वेश्चन देखे जाए तो एनसीईआरटी बेस ही आए थे। एक वो जो अमीन का जैसा इन्होंने बताया कि अमीन का जो अमीन मेटापोजिशन उठता है एनसीईआरटी में भी वो गिवन है, और oxidising agent C R two C R O three, तो उसका C R O three direct वो उससे एनसीईआरटी बेस ही आया है। और सरफेस केमिस्ट्री के भी देखें तो उससे भी एनसीईआरटी से कई क्वेश्चन आए थे। एंड सर हमारे सर ने भी कुछ जो क्वेश्चन करवाए थे, Amit sir, doctor Amit sir, Amit Gupta ने जो क्वेश्चन कराए थे उनसे भी काफ़ी हेल्प मिली हमें। जी सर।